चौधरी चरण सिंह के बारे में कौन नहीं जानते हैं। अगर झारखंड के दो साल के इस आंदोलन से आप अगर वाकिफ हैं तो jairam mahto के सभा में चौधरी चरण सिंह जी के बारे में शायद ही आप हजारों बार सुने होंगे। ऐसा हम क्यों कहेंगे? क्योंकि चौधरी चरण सिंह के बारे में हमेशा ही वो कहते हुए नजर आते हैं और किसानों के सपोर्ट में जिस तरह से चौधरी चरण सिंह जी ने इतना बड़ा योगदान दिया था, इतना बड़ा विधेयक पास किया था, उसको लेकर जयराम हमेशा सुर्खियों में इस चीज़ों को रखे हैं। चलिए हम सीधे तौर पर आज 23 दिसंबर है और किसानों के हितैषी चौधरी चरण सिंह और jairam mahto के बारे में जानने का प्रयास करेंगे कि हमेशा ही चौधरी चरण सिंह के बारे में jairam mahto क्यों कहते हुए नजर आते हैं, क्या ऐसा किया था जिसकी वजह से सभाओं में, बड़ी-बड़ी सभाओं में कहते हुए नजर आते हैं। चलिए आज चौधरी चरण सिंह जी के जन्मदिन की बहुत सारी चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे और इस जयंती को भी जानने का प्रयास करेंगे, इस rashtriy kisan diwas को भी जानने का प्रयास करेंगे कि क्या कुछ कहता है टाइगर और क्या कुछ। नमस्कार, जोहार। जिस तरह से आज 23 दिसंबर भारत के तमाम जगह पे rashtriy kisan diwas मनाया जा रहा है, हम जानने का प्रयास करेंगे क्या आप जो rashtriy kisan diwas मना रहे हैं वाकई में किसानों के हितैषी आप कुछ काम भी कर रहे हैं कि बस सोशल मीडिया में सुर्खियों में 23 दिसंबर किसान दिवस के रूप में मना रहे हैं। हम उन नेता मंत्रियों से जानने का प्रयास करेंगे कि अगर आप किसान दिवस राष्ट्रीय स्तर से मना रहे हैं तो किसानों को कितना ज़्यादा लाभ पहुंच रहा है और किसान दिवस के अवसर पर आप किसानों के बीच किस तरह से जा रहे हैं, ये जानने का प्रयास करेंगे। और ये भी जानेंगे कि किसान दिवस क्यों मनाया जा रहा है, किसके लिए मनाया जा रहा है, कौन ऐसा नेता था जिनके जयंती पर किसान दिवस मनाया जाता है। जी हाँ, भारत में प्रत्येक वर्ष विगत 2001 से हम बोले तो प्रत्येक वर्ष 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है, वो भी एक गली नुक्कड़ में नहीं, पूरे ही देश भर में। सीधे तौर पर हम जानने का प्रयास करेंगे कि किसान दिवस आखिरकार है क्या, किसान दिवस किसके लिए मनाया जाता है, किसान दिवस क्यों मनाया जाता है, सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। चलिए हम सीधे बात करते हैं कि किसान दिवस क्या है। किसान दिवस का मतलब ही है किसान को एक सम्मान मिलना, किसान को एक आस्था मिलना, किसान को एक विश्वास मिलना। क्यों? किसान देश के लिए एक आर्थिक सहयोग बनते हैं, तो किसान को एक इतना भी हम नहीं कर सकते कि किसान को सही सम्मान मिले। सही सम्मान के लिए 23 दिसंबर को डेट फिक्स किया गया है और 2001 से लगातार मनाया जा रहा है। और किसान की जो दिनचर्या होती है, किसान की जो बात होती है, किसान के अंदर की जो जुनून और जज्बा होता है और दुख होता है, वो सब का जानने का प्रयास करेंगे। क्यों ना, क्योंकि कुछ दिन पहले भारत में एक ऐसा बारिश हो गया जिससे बहुत लोगों का फसल में नुकसान हुआ, तो उस टाइम देश के नेता मंत्री को देखने का जो चश्मा होता है वो था नहीं, बाकी अब आ गया है क्योंकि लोकसभा और विधानसभा का चुनाव आने वाला है। सीधे आप पॉलिटिक्स में नहीं जाते हुए हम लोग सीधे बात करते हैं कि किसान दिवस क्यों मनाया जाता है और किसके लिए मनाया जाता है। किसान दिवस किसानों को सम्मान के लिए तब से मनाया जा रहा है जब 2001 को ये डिसाइड किया गया भारतवर्ष के तमाम लोगों के द्वारा और राजनेता और नेताओं और नेता मंत्रियों के द्वारा कि 2001 से हम 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाएं, वो भी किसके आलोक में? राम चौधरी चरण सिंह जो पांचवें प्रधानमंत्री थे, उनके जयंती के दिन हम लोग मना सकते हैं किसान दिवस। उनके लिए ही क्यों मनाया, उन्हीं से, उन्हीं के जयंती के दिन ही किसान दिवस क्यों मनाया जाता है, इसको थोड़ा सा जानने का प्रयास करते हैं। क्योंकि चौधरी चरण सिंह जो नेता थे ना, प्रधानमंत्री, जो पांचवें प्रधानमंत्री थे, वो तमाम जो करप्ट नेता मंत्री के तरह नहीं थे, वो किसानों के हितैषी काम करते थे, किसानों को लेकर काम करते थे। इसलिए उसके जन्मदिन पर उन्होंने तमाम भारतवासी ये सोचा कि उनके जयंती पर हम किसान दिवस मनाएंगे। हम जानने का एक चीज़ और प्रयास करेंगे कि चौधरी चरण सिंह हमेशा जमीनी स्तर का नेता थे और जमीनी स्तर से जाकर प्रधानमंत्री तक का महज अगर हम ज़्यादा दिन नहीं रहे, मानते हैं नहीं रहे ज़्यादा दिन प्रधानमंत्री के पद पर, लेकिन जितने दिन भी रहे एक नग्न समय के लिए ही रहे, लेकिन नेता से बढ़कर वो एक लोगों के बीच ऐसा चर्चित चेहरा बन गए थे जो ज़मीनों को लेकर, किसानों को लेकर एक अच्छा सिद्ध साबित कर दिए थे। चलिए कुछ पॉइंट्स हमारे बीच है, इस सब को हम जानने का कोशिश करते हैं कि rashtriya kisan diwas कब से मनाया जा रहा है। ये सवाल कहीं ना कहीं अगर आप झारखंड हो, भारत हो, तमाम जगह पे ये सवाल पूछा जाता है। यूपीएससी हो, जेएसएससी हो, जेपीएससी हो, जेएसएससी हो, कहीं पे भी हो, चाहे झारखंड या भारत के किसी भी एग्जाम में हो, अगर किसान से रिलेटेड, खेती से रिलेटेड, अगर आर्थिक स्थिति से रिलेटेड अगर सवाल आता है तो कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलता है कि किसान दिवस कब मनाया जाता है और किसान दिवस, एक rashtriya kisan diwas किसके लिए मनाया जाता है। तो हम बोल दें कि किसान दिवस जो है वो rashtriya kisan diwas 23 december को मनाया जाता है, जो झारखंड हो, भारत हो, तमाम जगह के किसानों को एक सम्मान मिले, एक सम्मानजनक स्थिति को देखने के लिए उन लोग को दिया जाता है। और ये 2001 से शुरू हुआ किसान दिवस मनाना। दूसरी बात अगर हम बात करें, rashtriya kisan diwas 23 december को ही मनाया क्यों जाता है? मनाया हम तो बार-बार कहते हैं कि 23 दिसंबर इसलिए मनाया जाता है क्योंकि चौधरी चरण सिंह जो थे वो किसानों के मसीहा माने जाते थे, इसलिए उसी दिन मनाया जाता है, उसके जयंती के दिन। उसके जन्म को भी याद करेंगे और किसान के जो दर्द और दुख होता है उसको भी याद करेंगे और उसके सम्मान को भी करेंगे कि, कि किसानों के लिए इतना सारा काम किए थे। दूसरी बात अगर हम बात करें कि rashtriya kisan diwas का मुख्य हीरो जो है वो सबसे पहले किसान है, उसके बाद चौधरी चरण सिंह है। अगर हम एक चीज़ से गौर करें कि किसानों के लिए क्या उन्होंने किया था जिसके लिए किसान दिवस 23 दिसंबर को मनाया जा रहा है, सवाल तो उठेगा ना भाई। 23 दिसंबर क्या ऐसा हो गया था? 23 दिसंबर को तो उसका जन्म हुआ था मानते हैं, इसलिए किसान दिवस मनाया जा रहा है। दूसरी बात हम जानने की कोशिश करेंगे किसानों के लिए क्या किया था। किसानों के लिए उन्होंने एक ऐसा विधेयक पास किया था जो जमींदारी उन्मूलन विधेयक, विधेयक के नाम से जाना जाता है, जिससे यह साबित होता था कि किसानों का हितैषी और झारखंड हो या झारखंड नहीं, अगर हम राज्य के हितैषी की बात करें तो वो एक तरह का हितैषी माना जाता था, वो जो विधेयक आया था जिसके लिए किसानों के बीच में हीरो बन गए थे। हम अगर ये कहेंगे कि उन्होंने तो एक राज्य के लिए किया था यार, हमारे झारखंड के लिए क्या किया था। देखिए, अगर किसी भी चीज़ के लिए एक होता है ना कि स्टेट लाइन जो होता है, किसी भी चीज़ को एक ऐतिहासिक बनाने के लिए कहीं एक से स्टार्ट होता है, किसी भी संख्या बढ़ता है तो जीरो से बढ़ता है। तो हम ये नहीं कह सकते कि हमारे लिए क्या किया था, वो किया था किसानों के लिए किया था, चाहे तो देश के कहीं किसी भी राज्य के किसान हो, कहीं ना तो कहीं किया था। तो इसलिए 23 दिसंबर को उन्होंने किसान दिवस के रूप में उनके जन्मदिन के वही मना रहे हैं। अब दूसरी बात हम जानेंगे कि किसान दिवस तो हमने देख लिया, किसान दिवस किसके लिए मनाया जा रहा है ये भी देख लिए। jairam mahto के बारे में सबने जानते हैं, उसका एक चीज़ ये समझ में आता है कि किसानों की दशा अगर सुधरेगी तो देश सुधरेगा। इसका मतलब क्या है कि किसान की अगर आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी तो वो देश के लिए कुछ कर सकते हैं, समाज के लिए कुछ कर सकते हैं, आर्थिक स्थिति को सुधार कर सकते हैं। और किसान जो होता है देश के आर्थिक स्थिति में बहुत ज़्यादा अहम योगदान देते हैं। तो क्या चाहते हैं कि तमाम देश के किसानों को आप सम्मान देंगे कि नहीं देंगे, कि इसी तरह से नेता मंत्री जिस तरह हवाबाजी करते हैं आप भी वैसा करेंगे। चलिए तमाम चीज़ों की जानकारी और तमाम देश के किसानों को हम rashtriya kisan diwas की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई देते हैं। और जिस तरह से आप देश के लिए इतना आर्थिक सहयोग कर रहे हैं, योगदान दे रहे हैं, ये सब करते रहिए, देखते रहिए, बने रहे। जोहार, नमस्कार।